Bihar board से संबंधित सूचनाओं के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल।
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी टेंथ पास कर चुके हैं और इंटर एलेवेंथ में एडमिशन के लिए अगर आप ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं तो भी, और जो लोग अभी तक ऑनलाइन आवेदन नहीं किए हैं तो भी, तो दोस्तों दोनों लोगों के लिए bihar board inter 11th admission से संबंधित एक नहीं दो दो बहुत ही बड़ी खबर जो है बोर्ड के द्वारा यहाँ पर जारी किया गया है, जिसको जान लेना दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। नहीं तो एडमिशन में आप लोगों को भी दोस्तों बहुत सारा जो है प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जरूर, जो है आप लोग दोनों खबर आज के इस वीडियो में हम आप लोग को पूरे डिटेल में देने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो है हिंदुस्तान का पेपर है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस चैनल पर कोई भी गलत खबर नहीं दिया जाता है, पूरा जो है प्रूफ के साथ जो है खबर दिया जाता है। तो देख लीजिए कि आज शनिवार 18 जुलाई का ही यह पेपर है और इस पेपर में देखते हैं सबसे पहले खबर को जो है हम लोग देखते हैं, और दूसरा खबर काफ़ी महत्वपूर्ण है तो लास्ट तक जरूर देखिएगा और दोनों खबर को जो है समझने की कोशिश कीजिएगा। पहले हम लोग चलते हैं पहली महत्वपूर्ण खबर की तरफ और दूसरा खबर इसके जस्ट बाद हम आप लोग को देने वाले हैं, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि वह खबर जान लेना आप लोगों के लिए काफ़ी जो है जरूरी है। देख सकते हैं फर्स्ट खबर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंटर नामांकन में निबंधन अब 22 तक। आपको जैसा कि पता होगा कि इंटर नामांकन के लिए जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 17 जुलाई तक ही जो है ऑनलाइन आवेदन करने का जो है डेट जो है दिया गया था, लेकिन यहाँ पर आप क्लियरली जो है देख सकते हैं, बताया जा रहा है पटना बिहार बोर्ड ने इंटर नामांकन रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ा दी है। अब ग्यारहवीं में नामांकन के इच्छुक छात्र जो है और छात्राएं 22 जुलाई तक आवेदन कर सकते हैं। कब तक? तो 22 जुलाई तक जो है आवेदन आप कर सकते हैं। देख सकते हैं कि पहले यह तिथि जो है 8 से 17 जुलाई तक ही थी, लेकिन आप सभी को पता है यहाँ पर क्लियरली जो है बता जा, बताया जा रहा है कि सीबीएसई और आईसीएसई के रिजल्ट हाल ही में आया है। छात्रों को रजिस्ट्रेशन के लिए अधिक समय मिले, इसके लिए बोर्ड ने तिथि बढ़ाई है। बिहार बोर्ड द्वारा संचालित <clears throat> प्रदेश भर में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चौंतीस सौ उनासी इंटर स्तरीय स्कूल कॉलेज हैं। इसमें ऐसे में जो है सीबीएसई और आईसीएसई के छात्रों को भी जो है सहूलियत होगी। इसके लिए आपको बता दें कि बोर्ड ने ऐसा किया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बारह, यहाँ पर आप क्लियरली जो है देख सकते हैं कि 12 लाख के करीब, देख सकते हैं कि 12 लाख के करीब सीटों की घोषणा की गई है। रजिस्ट्रेशन के लिए जो ऑनलाइन सुविधा दी गई है वो छात्र जो है वसुधा केंद्र, यहाँ पर आप डायरेक्ट देख सकते हैं कि छात्र वसुधा केंद्र जिला निबंधन कार्यालय के अलावा खुद भी आवेदन भर सकते हैं। इसके लिए आपका वेबसाइट क्या है देख सकते हैं कि W W W dot O F S S Bihar dot in पर जाकर के जो लोग भी बिहार बोर्ड में एलेवेंथ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो लोग इस वेबसाइट पर जाकर के फॉर्म भर सकते हैं। तो ये आपका जो है फर्स्ट खबर है, जिसमें दोस्तों आपने देखा कि आप लोग जो है जो भी अभी तक एडमिशन नहीं, एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं किए हैं तो बाईस तक जो है भर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं दूसरी महत्वपूर्ण खबर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और आप लोगों के लिए ये काफ़ी अच्छा खबर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस स्कूल से दसवीं की उसी में ग्यारहवीं में दाखिला लेने को प्रेफरेंस, यानी कि अगर जिस स्कूल से आप लोग जो है आप क्या किए हैं, दसवीं किए हैं और उसी में अगर आप एलेवेंथ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोगों का एडमिशन लिया जाएगा, फिर दूसरे स्कूल के बच्चे को उसमें क्या किया जाएगा, एडमिशन लिया जाएगा। तो अगर आप लोग जिसमें जो है दसवीं किए हैं, दसवीं जिससे किए हैं और ग्यारहवीं में उसी में अगर उसी स्कूल कॉलेज में अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं तो वहाँ पर जो है आप फर्स्ट नंबर पर ही उस कॉलेज या फिर उस स्कूल का आप लोग जो है नाम दीजिएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पाँच से बीस कॉलेज आप लोगों को चॉइस करने के लिए दिया जाता है। तो अगर आप जिससे दसवीं किए हैं उसी से अगर आप ग्यारहवीं भी करना चाहते हैं, इंटर भी करना चाहते हैं तो फर्स्ट नंबर पर ही उस स्कूल का नाम दे दीजिएगा, तो उसमें आपका फर्स्ट जो है एडमिशन हो जाएगा। तो ये था आज का कुछ जो है महत्वपूर्ण खबर।